तो कैसे हो आप सब लोग वैसे आज कुछ स्पेशल है नहीं मतलब हम लोग रूटीन अपनी कमनी से आये हैं मैं आई हूँ पर हार्दिक एंदाबाद की फुल लॉन ट्राफिक जाम में फर्स चुका है और अभी साथ बज चुके है वो पांच बजे से कमनी से अभी तक घर नहीं पहुचा है बट उसको लगी है बहुत जूर की भूख तो मैं उसके लिए बनाने जा रही हूँ कुछ अच्छा नास्ता डिलिश्यस उसको बलते चटपटा चीजी यम्मी नास्ता ताकि उसका पेट भर जाया और उसको मतलब मैंने पूछा कि तुम्हें क किच्छान तो यह हम आजुके है किच्छें बटो हम बनाएंगे कुछ अच्छा सा नास्ता क्या बनाना वो अभी तक सोच नहीं है बाट कुछ ना कुछ ढर मिन गे तो लेट्स गो मेक सम्धिंग वेरी स्पीशियल faço जो है फ्रैंकी और प्योर उसमें मतलब नो में दा अली आटा आटा की फ्रैंकी बन रही हूं मतलब आपके पास अकर दुपेर की रोटी पड़ी है तो वैल एन गुड आप वही ले लो डेरेकली मेरे पास नहीं थी तो मैंने रोटी बना दी है तीन रोटिया मैंने बनाई उ प्रैप्सिकम है चिली है टमाटर है उस सबको ऐसे ही लाइन में सजा दो आलू के उपर फिर उसमें चिली फ्लेक्स औरेगेनो अगर हो तो डाल दो वना चाट मसाला है तो वही डाल दो और निमक डाल दो और कुछ भी नहीं डालना है और तो अभी हम डालेंगे सबका सेख सकते हो मतलब नौन ओईली ही है और बहुत ही हल्दी है और यम्मी तर मतलब आप मैं बताती हूँ आपको इसका बहुत ही सई टेस्ट रहेगा इसको गोल्डन ब्राउन तक सेख लो और फिर थर्ड वाली जो रोटी है यह भी मेरी सेख रही है तो दिस इस आवर के साथ सर्व कर दो मयोनीज है तो मयोनीज के साथ सर्व तना लेट क्यों आये हो इतना लेट इना लेट एंधाबाद की प्राफिक तो यह तुमारे लिए नास्ता प्रिपेर्ड खा के बता कैसा बना है तो तो खाना है पर तो खा के बता कैसा बना है तो नास्ता तो बहुत ही टेस्टी बना था डू ट्राइट एट यूर होम और बताना की कैसा बना है आप भी ट्राइ करो खिलाओ किसी को बहुत ही मज़ा आजाएगा पर उसके पहले सब्सक्राइब लाइक और शेयर करना मत बुली